राजस्थान यूनिवर्सिटी से अपने सियासी सफर की शुरुआत करने वाले रामनिवास गावड़िया के जीवन की कहानी बड़ी दिलचस्प है। रामनिवास गावड़िया राजस्थान विश्वविद्यालय के छात्र संघ अध्यक्ष भले ही न बन पाए हो, लेकिन नागौर की धरती पर पहली बार के चुनाव में ही करिश्मा कर दिखाया था। असल में रामनिवास गावड़िया राजस्थान यूनिवर्सिटी से चुनाव लड़े ही नहीं थे। हुआ यूं कि गावड़िया छात्र संघ अध्यक्ष की तैयारी एन एस यू आई संगठन से कर रहे थे, लेकिन ऐन मौके पर आकर रामनिवास गावड़िया को टिकट नहीं दिया गया और गावड़िया इस चुनाव में अपनी पूरी जान झोंक चुके थे। ऐन वक्त पर टिकट ना मिलने के कारण रामनिवास गावड़िया पूरी तरह से टूट गए। हिम्मत हार चुके गावड़िया ने छात्र संघ अध्यक्ष चुनाव से किनारा कर लिया और चुनाव ना लड़ने का फैसला कर लिया। राजस्थान यूनिवर्सिटी से निकलने के बाद रामनिवास गावड़िया कांग्रेस पार्टी में सक्रिय रहकर काम किया और देखते ही देखते सचिन पायलट के नज़दीकी बन गए। साल दो हज़ार अठारह में राजस्थान विधानसभा के चुनाव हुए। इसमें रामनिवास गावड़िया को सचिन पायलट की सिफारिश पर परबतसर विधानसभा क्षेत्र से टिकट दिया गया। दो हज़ार अठारह विधानसभा चुनाव में परबतसर में त्रिकोणीय मुकाबला हुआ। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी मान सिंह किनसरिया और निर्दलीय प्रत्याशी राकेश मेघवाल से इनका मुकाबला हुआ। यहाँ रामनिवास गावड़िया की लगभग छिहत्तर हजार वोट मिले और भाजपा के मान सिंह किनसरिया को लगभग चौदह हजार वोटों से चुनाव हराकर राजस्थान विधानसभा में पहली बार पहुंचे।